Hello everyone, welcome to the SILICON GURUKUL. Recently Strait of Gibraltar was in news because Iran ने ये धमकी दी है, ऐसा थ्रेटनिंग दिया है कि अगर इजराइल ने गाजा पर बॉम्बिंग करना बंद नहीं किया, स्टॉप नहीं किया, तो फिर वो स्ट्रेट ऑफ जिब्राल्टर को बंद कर देगा या मेडिटरेनियन सी को भी बंद कर देगा, ऐसा ईरान ने कहा है। और ऐसा कहने के पीछे उसका क्या तर्क है ये किसी को समझ में तो नहीं आ रहा है, because Iran has no direct access to the Mediterranean Sea itself. Iran खुद तो मेडिटरेनियन सी में जा नहीं सकता है और इसका डायरेक्ट कोई एक्सेस तो है नहीं, लेकिन ईरान ने ऑफिशियली ऐसी धमकी दी है। लेकिन जहाँ तक मिडल ईस्ट के पॉलिटिक्स को देखा जाता है या फिर शिया सुन्नी का जो पॉलिटिक्स होता है उसे देखा जाता है, तो समझ में आता है कि जो लेबनान का हिजबुल्लाह नेटवर्क है और सीरिया का कुछ एलाइड मिलिशिया है वो ईरान से थोड़ा सा बैक्ड है, यानी ईरान उसको समर्थन देता है। लेकिन वो भी तो बहुत दूर है, सीरिया यहाँ है और लेबनान भी इसी जगह कहीं है, तो ये बहुत दूर हो जाता है। अगर हम स्ट्रेट ऑफ जिब्राल्टर की बात करें तो वहाँ से ये काफ़ी दूर है। हो सकता है यहाँ के कुछ इसके फाइटर्स के, अ, on the basis of those fighters Iran ने ऐसा क्लेम किया हो कि वो ऐसा कर सकता है, यानी कि उसने खुली चुनौती यूरोपियंस और, अ, यूएसए को दिया है कि अगर आपने इजराइल के द्वारा गाजा पर बॉम्बिंग नहीं रुकवाया तो फिर हम ऐसा करेंगे। तो बात चाहे जो भी हो, आगे जो भी होना होगा हम तो उसे न्यूज़ में देखेंगे ही, लेकिन हमें एक बार देख लेना है कि स्ट्रेट ऑफ जिब्राल्टर क्या है। तो ये फुल्ली ज्योग्राफिकल फैक्ट का एक टॉपिक है। तो it is a narrow waterway, ये बहुत ही नैरो वाटरवे है। यहाँ आपको दिख ही रहा होगा कि इस तरफ भी एक सी बॉडी है यानी मेडिटरेनियन सी है और इस तरफ अटलांटिक ओशियन है एंड बीच में ये बहुत ही नैरो बॉडी है। और until the opening of the Suez Canal, जब ये स्वेज कनाल बन के रेडी हुआ था, अ, आप देख सकते हैं ये रहा आपका स्वेज कनाल। तो स्वेज कनाल यहाँ है। तो स्वेज कनाल, जब तक स्वेज कनाल नहीं बना था यानी कि 1869 से पहले मेडिटरेनियन सी में जाने का यही एक रास्ता था। अगर India से किसी को मेडिटरेनियन सी जाना है तो वो केप ऑफ गुड होप होते हुए इस तरफ से घूम के ये स्ट्रेट ऑफ जिब्राल्टर होते हुए उसके बाद ही ये इटली या रोमानिया या ऑस्ट्रिया, टर्की कहीं भी अगर सी रूट से जाना होता था तो ऐसे ही जा सकता था, because तभी तो स्वेज कनाल था नहीं। तो आप समझ सकते हैं कि 1869, ठीक है, तो प्री इंडस्ट्रियल टाइम से लेकर के या कॉलोनियल टाइम से लेकर के 1869 तक का टाइम के लिए ये स्ट्रेट ऑफ जिब्राल्टर कितना इंपॉर्टेंट रहा होगा, आप खुद इसका अंदाज़ा लगा सकते हैं। It is one of the busiest waterways in the world. World के सबसे बिजिएस्ट वाटरवेज में इसकी गिनती होती है। पर डे 300 शिप्स यहाँ से गुजरते हैं। अगर पर 5 मिनट बात करें तो एक शिप हर 5 मिनट में आपको यहाँ से गुजरता हुआ दिखेगा। बॉर्डर्स की बात करें तो ध्यान देना यहाँ नॉर्थ में स्पेन है और स्पेन के साथ साथ जिब्राल्टर में एक छोटा सा एरिया है जो यूके का है, ओके, यूनाइटेड किंगडम, ब्रिटेन, वहाँ का है Britain overseas territory of Gibraltar. ये छोटा सा एरिया है जो ब्रिटेन के कंट्रोल में है। और साउथ में अगर आप देखेंगे तो साउथ में मोरक्को है, लेकिन साथ साथ मोरक्को के यहाँ पर सियोटा है, okay, Ceuta, I am sorry if I can't pronounce it well. तो ये सियोटा है जो स्पेन के कंट्रोल में है। तो नॉर्थ में भी यूरोपियन कंट्री का कंट्रोल है और साउथ में भी यूरोपियन कंट्री का कंट्रोल है। अगर इसकी लेंथ की बात कर, की जाए तो ये 58 किलोमीटर लॉन्ग है और सबसे नैरो पॉइंट पर, जो सबसे नैरो पॉइंट है इसका यहाँ आपको दिख रहा होगा, ये जो सबसे नैरो पॉइंट है इसकी लेंथ या विड्थ जो भी आप कह लीजिए मात्र 13 किलोमीटर रह जाती है, ओके, मात्र 13 किलोमीटर। और दिखता भी है, यानी कि ये देखो, ये यूरोपियन पिलर ऑफ हरक्यूलस इसे कहा जाता है, तो कुछ फोकलोर इससे जुड़ा हुआ है। तो यहाँ से देखने पर इस तरफ ये अफ्रीका का पार्ट दिख जाता है। तो North African shore, Jebel Musa in the background आपको यहाँ पर दिख रहा है। सो यहाँ एक बहुत ही इंपॉर्टेंट बात है यहाँ। ये जो माउंटेन है पिलर ऑफ हरक्यूलस, इसका कुछ वहाँ पर फोक टेल्स है। ये रिलीजियस वे में भी बहुत इंपॉर्टेंट है यूरोपियंस के लिए, ओके। और 300 टू 900 मीटर्स का डेप्थ देखा जाता है यहाँ सी में, and it forms a significant gap between the high plateau of Spain and the Atlas mountain of North Africa. तो यहाँ पर हाई प्लेट्यू है और इस तरफ तो आपको पता ही होना चाहिए कि यहाँ पर एटलस माउंटेन है, okay. Geological studies have revealed that the strait was formed due to the northward movement of the African plate towards the European plate. An important port located at, on the strait is the Moroccan port of Tanger Med near Tangier. तो इस तरह से कुछ इन्फॉर्मेशन रिलेटेड था इससे जो कि मैंने आपको प्रोवाइड किया है। I hope exam में आप इसका पूरा पूरा बेनिफिट उठाएंगे।